सौर ज्वालाओं का एक विस्वोट हुआ है वो जीवन जो इस तरह से विस्वोट के लिए तयार है वो स्फूर्ती से भर जाएगा एक आध्यात्मिक साधक के लिए अनुकूल समय आने वाला है कुछ इसका लाब उठाएंगे, कुछ शिकायत करेंगे, आप क्या करेंगे? तो मौनसून के अगस्ट महीने के हिसाब से ये काफी गर्म है शायद अगले 10-12 महीने औसतन तापमान दूसरे सालों के तुलना में कहीं ज्यादा होगा क्योंकि सौर ज्वालाओं का विस्फोट हुआ है हमें ये समझना चाहिए कि इस धर्ती पर सारा जीवन सौर उर्जा से चल रहा है सौर उर्जा कोई आपका अविश्कार नहीं है क्योंकि आपने सोलर पैनल बना लिया पेड का पत्ता एक सोलर पैनल है ये ग्रह अपने आप में एक सोलर पैनल है वो सब कुछ जो हम यहां कर रहे हैं चाहिए आप एक पेड को खाएं या जानवर को या आप लाइट चालू करें वो शायद डीजल या कोईले या किसी और चीज़ पर चल रहा हो पर चाहिए जो हो सब कुछ सौर उर्जा से है तो इस धर्ती पर मूल उर्जा सूरी की है जब ऐसा है तो अगर इस सौर उर्जा का स्त्रोत हमें एक विस्फोर दे रहा है अगर आपको इसे लेना आता है तो ये बहुत लाबदायक होगा अगर आप नहीं जानते कि इसे कैसे लें तो अब जल सकते हैं हाँ तो इसे कैसे लें इसका क्या मतलब है जैसा कि आप सब जानते हैं या शायद ना जानते हो आप मैं से कई लोग मासूम हैं, सिर्फ किताबे पड़ी हैं, आप प्रित्वी पर घूमे नहीं हैं, मैं ये कह रहा हूँ आप जानते हैं कि सभी पेड़ पौधे गर्मियों के आने पर खिल उठते हैं, हम इसे बसंद कहते हैं असल में ये गर्मियों के शुरुवात है, और जीवन खिल उठता है जब सौर उर्जा पर्याप्त नहीं होती, तो सब कुछ धीमा हो जाता है, इतना तो आप जानते हैं आपने कहीं पढ़ लिया होगा तो अगर आपको सौर उर्जा का विस्फोर्ट मिले तो वो जीवन जो इसके लिए तयार होगा, वो सौर्टी से भर जाएगा और वो जीवन जो तयार नहीं है, वो कमजोर हो जाएगा या जल जाएगा तो अगर ये मिट्टी उब जाओ है और परयाप्त नमी को सोखे हुए है तो अगर सौर बहुत गर्म हो जाए, तो ये पेड़ दुगनी तेजी के साथ बढ़ेगा सामान्य गती की तुलना में अगर मिट्टी में पोशन नहीं है, तो सौर इसे जला डालेगा यही बात आपके और मेरे लिए भी है अगर आपकी जड़ें उपजाव जगा में हैं, तब सौर जवालाओं से इंसानों को खिल उठना चाहिए क्योंकि हम इस धर्ती के किसी दूसरे जीवन से अलग नहीं है उनकी और हमारी भौतिक संरचना, जब मैं कहता हूँ भौतिक संरचना तो रूप नहीं, पर बुनियादी भौतिक संरचना और जैसे इनका क्रम विकास हुआ है, तो ये एकी तरह से हुआ है अमीबा से लेकर मनुष्य तक, तो हर जीवन अगर ये उपजाउस त्रोत में है, तो वो खिलेगा नहीं तो मुर्जा जाएगा, या कम से कम नुक्सान तो उठाएगा तो अगले बारा मईने, दस से बारा मईने मैं कहूंगा शायद बहुत गर्म हो सकते हैं हो सकता है ना भी हो, निर्भर करता है कि पृत्वी इसके जवाब में क्या करती है अगर गर्मी ज्यादा होगी, तो इस धर्ती के जलाशयों से वाश्पी करण की मात्रा भी ज्यादा होगी खास तोर से महा सागरों से, जो की सबसे विशाल है अगर पानी भाब बनेगा तो आपको क्या लगता है ये कहां जाएगा मुखे तोर से सबसे पहले ये बादल बनता है तो अगर बादलों का निर्मान बहुत ज्यादा होगा तो फिर से ये पृत्वी को ठंडा कर देंगे पर एक चीज जो होगी वो ये कि जब बादल उपर उठते हैं तो वो बस वहाँ बने नहीं रहते नहीं ऐसे ही गायाब हो जाते हैं उनका ज्यादतर हिस्सा नीचे आता है बारिश के रूप में दुनिया के वो हिस्से जो काफी ठंडे हैं वहाँ ये बर्फ के रूप में नीचे आएंगे अगर जगा गर्म है तो वही चीज बारिश के रूप में आएगी तो अगली गर्मियों में सम्शी तोष्न जलवाईयू की जगाओं के लिए शायद ये बहुत बड़ी चुनाती होगी और कुछ हद तक हमारे लिए भी यानि की सालाना ओसद जो बर्फ गिरती है अगर इस बर्फ का 20 प्रतिशद भी बर्फ के बजाए बारिश के रूप में नीचे आ गया तो मानव समाज के लिए अकल पनीत रास्दी हो जाएगी खास तोर से शहरी क्षेत्रों के लिए वैसे आप अभी भी ये देखी रहे हैं मुझे लगता है अगर आपको मुंबई ये दिल्ली में रहना है तो आपको अपनी कार के साथ एक नाव भी चाहिए क्योंकि ये हर साल होता है अब ये बारा साल में एक बार नहीं होता हर साल हो रहा है तो वहां रहने के लिए आपको एक नाव भी चाहिए वैसे दक्षन भारत ने इतना कुछ नहीं जहला है इसके कई कारण है पर ये भी संभव है कि जैसे गर्मी बढ़ेगी तो मौनसून की हवाएं और बादलों की गती थोड़ी उत्तर की तरफ हो जाएगी ये एक्वेटर से दूर होते जाएंगे ये स्वाभाविक होता है कि जब गर्मी ज़्यादा होती है तो ये भूम अद्य रेखा से दूर हो जाते है तो वो बारेश जो यहाँ गिरनी चाहिए अगर वो जर्मनी या स्विट्जरलंड या कहीं और चली जाएगी तो वो जगएं इस तरह की बारेश के लिए तयार नहीं है उन्हें बर्फ चाहिए लेकिन हम बारेश और मौनसून की बातें क्यों कर रहे है सद्गुरू, सद्गुरू ये दर्शन है हाँ हाँ मैं जानता हूँ मैं बस आपको इतना बता रहा हूँ की एक आध्यात्मिक साधक के लिए अनुकूल समय आ गया है कुछ इससे लाब उठाएंगे, कुछ शिकायत करेंगे आप क्या करेंगे? आपको इससे लाब उठाना चाहिए तो मैं तो पूर्ण बात ये है कि इस उर्जा का संरक्षन कैसे करें? कैसे इसका सकारात्मक धंग से उप्योग करें बजाए कि इससे बिमार हो जाएं? तो वो सब मेडिकल चीजें मैं उनसे बोलूँगा कि उसकी एक लिस्ट बना दें कि आपको क्या करना चाहिए कितना पानी पीना चाहिए वगरा वगरा वो चीजें हम बता देंगे लेकिन महतुपून चीज ये है आप में से ज्यादा तर लोग सूरिक्रिया का अभ्यास कर रहे हैं इसका मतलब हम ज्यादा ग्रहन करने की कोशिश कर रहे हैं अब ये उन बेवकुफू को भी सिखाया जा रहा है जिनोंने कुछ नहीं किया है अगर आप सही तरीके से इसे ग्रहन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी उर्जा में एक खास उल्लास रहेगा अगर नहीं करेंगे तो ये आपको दुर्बल बना देगा तो एक आध्यात्मिक साधक के लिए आने वाला साल अच्छा होने वाला है मैं बारा महीनों का लाब उठाना चाहता हूँ कि ज्यादतर प्राण प्रतिष्ठाएं जो हमें करनी है हम इस समय में पूरी करना चाहेंगे जब प्रकृति हमारे लिए अनुकूल है मैं ये सब बता रहा हूँ इसलिए नहीं कि मैं सौर्ज वाला हूँ या किसी चीज का अध्यन कर रहा हूँ मेरा शरीर मुझे बताता है हर दिन आपका शरीर भी बताता है आपको सुनना सीखना चाहिए अब पानी पीने के लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन चाहिए कि कितने लीटर पानी आपको पीना चाहिए एक कुता, बिल्ली, पक्षी हर कोई जानता है कि पानी कब पीना है और कब नहीं है ना फिर इंसान कैसे नहीं जानते तो ये इसलिए क्योंकि आस्मान में तो बादल हमारे लिए लापदायक होते हैं पर आपके सिर में ये अच्छे नहीं होते ये बादलों से घेरा हुआ है क्योंकि एक बुनियादी गल्ती जो आपने कर रखी है कि आप अपने विचारों और भावनाओं को सच्चाई मान कर बैठे हैं अभी आप सब को एक टाइगर के बारे में सोचना है सोच सकते हैं? एक चमेली के फूल के बारे में सोचिए सोच सकते हैं? एक शैतान के बारे में सोचिए आप जो चाहें उसके बारे में सोच सकते हैं है की नहीं पर आपका ही बनाया हुआ आपको कैसे टॉर्चर कर सकता है ओ अगर आपका ही बनाया हुआ आपको टॉर्चर करने लगे तो आप सच मुझ दिक्कत में हैं है ना क्योंकि वो बुन्यादी गल्ती ये है कि आपने अपनी मनोविज्ञानिक सच्चाई को अस्तित्यु की सच्चाई मान रखा है मनोविज्ञान हमारा बनाया हुआ है हम इसे जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं ये ड्रामा है मानसिक ड्रामा जो आप बना रहे हैं कम से कम अच्छे डारेक्टर तो बनिये हलो तो आपको बस थोड़ा निर्देशन सीखना है यहां क्या होना चाहिए ये आपको तै करना चाहिए है नहीं तो अगर आपको ड्रामा चलाना नहीं आता तो कम से कम उसे रोग देना चाहिए और बस बैठें, आपको थोड़ा गौर करना चाहिए कि क्या हो रहा है कम से कम तीन से चार गंटे में एक बार बस दो मिनिट के लिए अपनी आँखे बंद करिये और देखिए कि क्या चल रहा है अभी क्या इसे खाने की जरूरत है पानी पीने की या बस सांस लेना अच्छा है क्या हो रहा है हलो क्या आपका जीवन इतना ध्यान देने लायक तो है मैं पूछ रहा हूँ आपका जीवन क्या इतने के लायक तो है तो प्लीज करिए तो यह अच्छा समय है अगले 10 से 12 महिने हम दिसंबर के महिने में जब यह गर्म होगा पर सुहावना भी होगा तो हम यहाँ ईशाय योग केंद्र में यह साधना का महिना होगा तो यह अच्छा समय है क्योंकि जो जानता है वो जो जीवन के लिए फिट है हर समय अच्छा समय होता है जो जीवन के लिए फिट नहीं है वो हमेशा यह देखता रहता है कि कौन सा अच्छा समय है कौन सा बुरा है अगर आप जीवन के लिए फिट हो जाएं तो हर समय अच्छा समय होगा यहीं सजब आपूजब को आपारा ब्रभाइब नाप प्यद्ट एर प्याले कि टूल है